हेलो दोस्तों, Rooftop Goat Farm पर आप सभी का स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से हमारी ये कोशिश है कि बकरी पालक भाइयों तक bakri palan की सही, सटीक और साइंटिफिक ट्रेनिंग निशुल्क पहुंचाई जाए, जिनका हमने अपने bakri palan के सफ़र में खुद अनुभव किया है। इस वीडियो में आगे हम जानेंगे अपने फार्म के ऊपर वो कौन सा प्रैक्टिकल हम कर रहे हैं जिससे हमारे बच्चों का विकास जल्द हो रहा है, वो कम उम्र में और कम समय में जल्दी तैयार हो रहे हैं। इसमें कोई शंका नहीं है कि माँ का दूध बच्चों के लिए पौष्टिक और लाभदायक होता है, परंतु किसान भाई की गलती की वजह से बकरियों का दूध कम रह जाता है और बच्चों का विकास भी स्लो रेट से होता है। बच्चों को सही मात्रा में दूध न मिलने की वजह से न सिर्फ शारीरिक विकास कम हो जाता है, बल्कि बच्चा बार-बार बीमार पड़ता है, जिसकी वजह से कुपोषण का शिकार भी हो जाता है और कई बार लापरवाही में बच्चों की मृत्यु भी हो जाती है। बकरी पालक भाई को इस बात के ऊपर ध्यान देना चाहिए कि बच्चों को जितना जल्द हो सके फीड के ऊपर ले आएं। धीरे-धीरे कोशिश करके बच्चा मुंह मारने लगता है, उसके बाद वो फीड पे प्रॉपरली आ जाता है। जब दूध के साथ फीड का भी इंटेक करता है तो उनका ग्रोथ रेट डबल हो जाता है, वो बीमार भी कम पड़ते हैं और वो स्वस्थ और खुश भी रहते हैं। व्यावसायिक bakri palan में अगर हमें जल्द और मोटा मुनाफा अर्जित करना है तो हमें बच्चों के ऊपर ख़ास तौर पर ध्यान रखना चाहिए। जितना जल्दी और अच्छा हम बच्चों को तैयार करेंगे उतना ही अच्छा हमें मुनाफा अर्जित होगा। बच्चों के खेल कूद के लिए जितना ही खुला, साफ और सुरक्षित वातावरण हम उन्हें देंगे, उतने ही मदद हमें मिलेगी बच्चों का जल्द शारीरिक विकास कराने के लिए। बच्चों को सही मात्रा में दूध मिलता रहे, इसके लिए हम इस बात के ऊपर ख़ास ध्यान रखते हैं कि बकरियों की खुराक पूरी की जा सके। अच्छी खुराक से अच्छा दूध मिलेगा। बच्चों का जल्द शारीरिक विकास कराने के लिए हम इन दो चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। पहला है Himalaya का Liver tonic और दूसरा है Himalaya का हिम Calcium. शरीर के जल्द विकास के लिए Calcium और फास्फोरस की अधिक मात्रा में ज़रूरत पड़ती है। हम हिम Calcium बकरों को देते हैं, जिससे हमारे पशुओं का शारीरिक विकास भी जल्द होता रहे, बकरियों का दूध भी हमें पर्याप्त मात्रा में मिलता रहे और बकरे बीमारियों से भी बचे रहे। जितना हम अपने पशुओं को बीमारियों से बचा के रखेंगे उतना ही अच्छा रिजल्ट हमें देखने को मिलेगा। HimCal के अंदर काफ़ी सारी जड़ी बूटियां भी हैं जिनका पशुओं को काफ़ी अच्छा लाभ मिलता है। HimCal एक स्वदेशी कंपनी है जिसका रेट भी कम है। इसके साथ साथ हम पशुओं को Liv 52 का भी सेवन कराते हैं, जिनसे उनकी पाचन शक्ति मजबूत हो और सही तरह से काम कर सके। इन दोनों की खुराक इनके ऊपर मेंशन होती है। पशुपालक भाई अपने पशुओं के वजन और संख्या के अनुसार सही मात्रा में इन्हें दे के अच्छा फ़ायदा ले सकता है।
हम अपने फार्म के ऊपर ये प्रैक्टिस रखते हैं कि बकरियों के बच्चा डिलीवरी करने के सात से दस दिन के बाद ही उन्हें फीड के ऊपर ले आएँ। दूध के साथ साथ जब बच्चे फीड का भी सेवन करते हैं, इससे बच्चों के शरीर में किसी मिनरल और विटामिन की कमी नहीं रहती, जिससे बच्चे कम बीमार पड़ते हैं और उनका जल्द शारीरिक विकास होता है। हम सप्लीमेंट को भी इसमें ऐड करते हैं, जिससे इसका रिजल्ट हमें जल्द से जल्द देखने को मिले। अब तो गर्मी शुरू हो गई है, बच्चों को भी दिन में काफ़ी प्यास लगने लगी है। ऐसे में जब हम उनको सानी देते हैं तो उनके शरीर की पानी की कमी भी पूरी हो जाती है। bakri palan में अगर हमें लंबे समय तक टिकना है तो हमें पुराने तरीकों के साथ साथ नए मॉडर्न और साइंटिफिक तरीकों का भी इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे हमारे पशुओं को भी लाभ मिले और हमारी आमदनी भी बढ़ सके। न्यूट्रिशनल, पौष्टिक और संतुलित आहार के साथ साथ जब हम फीड में सप्लीमेंट का भी प्रयोग कर लेते हैं तो फीड की पावर डबल हो जाती है। जब हम पशुओं को फीड और सप्लीमेंट एक साथ देते हैं तो पशुओं से भी हमें दुगना लाभ और फ़ायदा मिलता है। हमने अपने फार्म के ऊपर ये प्रैक्टिकल किया, एक अच्छी और बड़ी नस्ल के बच्चे को माँ के दूध के ऊपर तीन महीने तक रखा तो उसका वज़न लगभग 12 से 14 किलो आया। वहीं दूसरे बच्चे को माँ के दूध के साथ फीड और सप्लीमेंट के ऊपर रखा तो उसका वज़न लगभग 18 से 20 किलो तीन महीने के बाद आया। इस रिज़ल्ट के बाद हम अपने फार्म के ऊपर ये कोशिश करते हैं कि जल्द से जल्द बच्चों को फीड पर लगा दें। दूध के साथ बच्चों को जब संतुलित और पौष्टिक आहार मिलता रहता है तो बच्चे भी स्वस्थ रहते हैं और मालिक को भी दुगनी आमदनी प्राप्त होती है। हमारे चैनल के द्वारा इसी तरह की प्रैक्टिकल जानकारी निःशुल्क हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बकरी पालक भाइयों तक शेयर करें, जिससे हम आप तक bakri palan की सही, सटीक और साइंटिफिक ट्रेनिंग निःशुल्क पहुंचाते रहें। Thanks for watching. Please like, share and comment.